हेलो दोस्तों, तो आप सभी का स्वागत है आज के हमारे इस blender के सबसे एलिमेंट्री सेशन में। इस सेशन में हम सबसे बेसिक animation जो कि है bouncing ball, उसे किस तरह से की फ्रेमिंग के थ्रू अचीव कर सकते हैं, इस टॉपिक को देखेंगे। थ्रू आउट the topic मैं आपको कई सारी चीजें, कई सारे टिप्स एंड ट्रिक्स बताता चला जाऊंगा जिससे आपका जो animation है वो बेहतर बने। तो ज्यादा समय न लेते हुए आइए शुरू करते हैं आज का हमारा ये सेशन। सो फ्रेंड्स, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि blender को जैसे ही हम ओपन करते हैं तो हमारे पास यहाँ पर ये जो यू आई है ये ओपन होकर आता है और हम इसे यहाँ कंटिन्यू करते हैं और हम अपने जनरल को सिलेक्ट करते हैं। नाउ अब हमारे पास blender में हम किस तरह से चीजों को मूव, रोटेट या स्केल करते हैं ये माया से थोड़ा डिफरेंट है। हम शिफ्ट के सहारे जब माउस में स्क्रॉल को क्लिक करते हैं तो हम इसे मूव कर सकते हैं, हम कंट्रोल के साथ इसे स्केल कर सकते हैं और ऑल्ट के साथ हम इसे रोटेट भी कर सकते हैं। या अगर आपको snapping in rotation in the viewport नहीं चाहिए तो आप इसे सिंपली स्क्रोलिंग माउस के साथ अचीव कर सकते हैं। तो यहाँ जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि हमारे पास एक बॉक्स है, हम इसे मूव टूल से सिलेक्ट करते हैं और ये हमारा जो बॉक्स है ये बेस पे है। अभी जो हमारा सेशन है वो क्योंकि bouncing ball है तो हमने करना क्या है, हमने यहाँ पर एक स्फीयर लेना है। तो यहाँ पर हम आते हैं ऐड में और यहाँ पर हम एक स्फीयर लेते हैं। यहाँ पर मैंने मेश में यूवी स्फीयर नाम का ऑब्जेक्ट ले लेते हैं। जैसे ही हम यूवी स्फीयर पे क्लिक करते हैं you could see यहाँ पर आपके आउटलाइनर में एक स्फीयर ऐड हो चुका है। अब यहाँ पर मैं इस क्यूब को सिलेक्ट करता हूँ और डिलीट कर देता हूँ and now you could see कि हमारे पास ये स्फीयर आ चुका है। नाउ अब हम ऑल्ट के साथ इसको सिलेक्ट करते हैं ताकि हम जो हमारा स्फीयर है उसे इसके बेस पर रख सके। और उसके बाद हम यहाँ पर आई प्रेस करते हैं और आई प्रेस करते ही अगर आप यहाँ पर ध्यान दो तो यहाँ पर येलो कलर की कीज लग गई हैं। अगर आप यहाँ पर देखो तो यहाँ पे कीज लग गई हैं। सो यहाँ पर नीचे दोस्तों हमारे पास एक timeline है जिसे अगर हम ओपन करें और इस स्मॉल डॉट को ओपन करें तो आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारे पास जो ऑब्जेक्ट का ट्रांसफॉर्मेशन है उस पर की लग गई है। सो, दोस्तों हमने करना क्या है कि हमने यहाँ पर सबसे पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज ऑन कर लेनी है, वो है ऑटो की। तो ऑटो की को ऑन करने के बाद हम यहाँ पर अपने ऑब्जेक्ट को एक लेवल तक ऊपर लेकर आते हैं, मे बी हम इसे बीस तक ले जाते हैं और इसके बाद हम इसे let suppose ten या ट्वेल्व फ्रेम पर जीरो पर ले आते हैं। अब यहाँ पर हम जीरो न लेकर यहाँ पर हम जो डिस्टेंस है ये वन अराउंड रखेंगे ताकि जो हमारा बॉल है वो जो हमारा बेस है उसके अंदर एंटर ना कर जाए, बल्कि वो हमारे बेस पे रहे। सो, अगर आप यहाँ पर देखो तो यहाँ पर जो हमारा बॉल का animation है वो यहाँ पर हो रहा है। Now again twelve frame यानी चौबीस फ्रेम नंबर पर आकर हम इसे बीस के बजाय मे बी सोलह कर लेते हैं। सो अगेन ये बॉल एक पाथ ट्रेवल करता है। Now again यहाँ पर मुझे चौबीस के बाद let suppose मैं अब दस फ्रेम का एक डिफरेंस रखना चाहता हूँ, यानी चौबीस के बाद अगर हम दस ऐड करें तो ये चौंतीस होगा। अब हमने यहाँ पर इस की को कॉपी कर लेना है कंट्रोल सी से और कंट्रोल we से हम अपने कीज को यहाँ पेस्ट कर लेते हैं। सो, यहाँ पर अगर आप देखो तो ये ऑलरेडी यहाँ पर आ चुका है। Now again क्योंकि ये यहाँ पर सोलह पे था और ये दस फ्रेम का था तो हम अगेन यहाँ चौवालीस पे आते हैं और इसे सोलह के बजाय मे बी बारह कर लेते हैं। सो, अब जो हमारा बॉल है वो कुछ इस तरह से हो गया है। नाउ जैसे हमने यहाँ पे टेन फ्रेम का किया था, अब हम इसे मे बी सिक्स फ्रेम का कर लेते हैं, यानी चौवालीस एंड सिक्स फ्रेम यानी अराउंड फिफ्टी। तो फिफ्टी पर मैं इसे अगेन वन कर देता हूँ। सॉरी दोस्तों, यहाँ पर अगर ये दस फ्रेम हुआ है तो ये जो वापस गया है ये भी हमारा दस फ्रेम ही होगा, यानी ये अराउंड फिफ्टी फोर पे होगा। Then again हम इसे छह फ्रेम यानी fifty four and six sixty पे ले आते हैं और इसे मे बी सिक्स कर लेते हैं और अगेन हम यहाँ पर सिक्सटी सिक्स पे आकर इसे वन कर लेते हैं। फिर मैं इसे फोर फ्रेम का राउंड रखता हूँ। सो यहाँ पे sixty six and four is seventy, यहाँ पर हम इसे टू कर सकते हैं और अगेन सिक्स फ्रेम्स यानी सेवेंटी सिक्स पे जाकर हम इसे वापस से वन कर सकते हैं। नाउ हम इसे एक फ्रेम के लिए वन पॉइंट फाइव या वन पॉइंट टू कर लेते हैं और अगेन हम एक फ्रेम के बाद यहाँ पर इसे वन कर लेते हैं ताकि आपका जो ओवरऑल बॉल का बाउंस है वो एक लेवल पे आ जाए। लेकिन क्या दोस्तों ये बॉल का बाउंस सही है? तो दोस्तों ये बॉल बाउंस सही नहीं है। मैं इसकी फ्रेम लेंथ को कम कर देता हूँ, अराउंड यहाँ मैं मैं इसे हंड्रेड कर लेता हूँ जो हमारा टोटल animation का लेंथ है। और मैं स्क्रॉल के हेल्प से इसे जूम कर लेता हूँ और शिफ्ट से क्लिक करके इसे मैं सेंटर पे ले आता हूँ। नाउ अगर आप यहाँ पर की फ्रेम्स को देखो तो ये जो की फ्रेम्स है ये सारे आपके लीनियर की फ्रेम है। अब हमने क्या करना है, सबसे पहले इसके Z location को सिलेक्ट करना है और Z location को सिलेक्ट करने के बाद हम यहाँ पर ऑप्शन में आते हैं ग्राफ एडिटर पे। और ग्राफ एडिटर पे जब आप आते हो तो अगर आप अपने ग्राफ एडिटर को जूम करो तो आप देख सकते हो कि हमारा जो ग्राफ है वो सारा ही लीनियर ग्राफ है। सो हमने करना क्या है दोस्तों, हमने सबसे पहले अपने सारे जो हमारे ग्राफ है उनको ऑफ कर लेना है ताकि सिर्फ हमारा जो Z location का ग्राफ है सिर्फ उतना ही सिलेक्ट हो। और मैं कंट्रोल की मदद से इसे छोटा बड़ा करता हूं और इन की फ्रेम्स को मैं सिलेक्ट करता हूं और स्पेसिफिकली ये जो नीचे वाले की फ्रेम है उनको मैं सिलेक्ट करके यहाँ पर हैंडल टाइप का शॉर्टकट है, इसे आप चाहे तो फ्री कर सकते हैं। सो, आप इसे फ्री करने के लिए वी को प्रेस कर सकते हैं और अगेन आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने अगर यहाँ पे सेम तरीके से we press किया तो ये फ्री हो गया है। और मैंने आपको इस तरह से दोनों प्रोसेस बता दिए जिसके थ्रू आप इजीली अपने जो हैंडल्स हैं उनको कंट्रोल कर सकते हो। और नाउ दोस्तों हम स्क्रॉल की मदद से इसे जूम कर लेते हैं और शिफ्ट की मदद से इसे हम थोड़ा सा एडजस्ट कर लेते हैं अपने व्यू के अकॉर्डिंग, ताकि हमें कोई दिक्कत ना आए। और फ्रेंड्स इस तरह से अगर आप अब हमारे bouncing ball को यहाँ देखो, अगर मैं इसे स्पेस बार के थ्रू प्ले करूं, सो when you see आप देख सकते हैं कि जो आपका बॉल है वो किस तरह से बाउंस हो रहा है। Now friends अगर आपको इसी बाउंस को किसी स्पेसिफिक डायरेक्शन में करना है तो आपने जिस डायरेक्शन में इस बाउंस को करना है, जैसे यहाँ पे आप x या y दोनों एक्सेस देख सकते हो। Let's suppose ये जो मेरा को बाउंसिंग हो रही है हमारे बॉल की, मैं उसे चाहता हूँ कि वो x direction में हो, तो मैं अगेन अपने x axis के जो हमारा ग्राफ है उसको सिलेक्ट करता हूँ। And when you come here तो आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पर कोई की नहीं है, मात्र एक की लगी हुई है। तो नाउ अब हम आते हैं अपने बयासी नंबर फ्रेम पर जहाँ पे हमारा animation खत्म हुआ है और हम इसे एक पोजीशन पर लेकर आते हैं। और जैसे ही हम इसे लेकर आते हैं तो अगर आप यहाँ पर देखें तो आपका यहाँ पर एक की लग चुका है। Let's suppose मैं इस की को अगेन प्रेस करता हूँ एज अ फ्री की और इसे मैं लीनियर कर लेता हूँ और अगेन मैं इसे भी फ्री की करता हूँ और इसमें थोड़ा सा नीचे करता हूँ। अब इस कंडीशन में ये एक प्रो टिप है ना, मैंने इसे पूरी तरह से स्लो आउट किया है और ना ही मैंने इसे बिल्कुल लीनियर ग्राफ रखा है। तो अगर आप यहाँ पर देखो और मैं अगर इस animation को प्ले करूँ तो जो आपका bouncing ball है वो किस तरह से एक स्पेसिफिक डायरेक्शन में मूव कर रहा है सिर्फ एक की के लगाने से, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। सो, इस तरह से मैं अपने bouncing ball को एक स्पेसिफिक डायरेक्शन में मूव कर सकता हूँ। अब अगर इसके साथ आप रोटेशन वगैरह भी ऐड करना चाहते हैं तो भी आप रोटेशन ऐड कर सकते हैं, बट अभी अगर मैं रोटेशन ऐड भी करता हूं तो क्योंकि हमारे इस बॉल पे टेक्सचर नहीं है इस वजह से ये व्यू नहीं होगा। तो आशा करता हूं दोस्तों मेरा ये इजी प्रोसेस आपको समझ में आया होगा। अगर आपको आज का हमारा ये सेशन अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक्स और कमेंट के माध्यम से हमें अपने थॉट्स साझा करें। अगर आपकी कोई स्पेसिफिक क्वेरी है तो भी आप हमें कमेंट के माध्यम से हमेशा की तरह शेयर कर सकते हैं। मिलते हैं हम अपने अगले सेशन में और सारी नॉलेजेबल सेशंस के साथ। तब तक के लिए आप सब ख्याल रखें अपना, अपनों का और हमारे इस समाज का। धन्यवाद।